अब हम load resistance पे हारी करते हैं पहले 100 ओर रखते हैं तो हमारा load current के आता है 1.4 milliampere और जो हमारा voltage है वो 14.1 वोल्ट आता है नेक्स्ट रिक्टिफायर है इसमें कापैसिटर कनेक्ट किया और डिसकनेक्ट किया तो जो हमारे वेवफ़म है वो कैसे आती है अब हमने जो हमारा इंपुट कापैसिटर फिल्टर है वो हमने डिसकनेक्ट किया है तो हमारा जो वेवफ़म है वो एसे आती है हमारा वोल्ट आ गया और जो हमारा DC वोल्टेज है वो 21.69 वोल्ट है इसलिए जो हमारा रिपल फेक्टर है उसका फॉर्मिला है VR divided by VM मतलब क्या 2.5 divided by 21